तो दोस्तों, यदि आपके YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का पब्लिक वॉच आवर पिछले 365 दिन में कंप्लीट हो गया है तो आपका चैनल मोनेटाइज होने के लिए तैयार है। अब यहाँ पे आपको सीखना यह है कि भाई मोनेटाइज हम आखिर चैनल को करते कैसे हैं, इसको हम रिव्यू में कैसे भेजते हैं यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के लिए। तो ये वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिएगा। आपके पास लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो या फिर आपके पास मोबाइल हो तो आप गूगल क्रोम में अपना यूट्यूब ओपन कीजिए और डेस्कटॉप वर्जन में जाकर जो भी मैं आज स्टेप बता रहा हूं वो सब फॉलो कीजिए और अपने चैनल को मोनेटाइज करा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं creator guide.
तो दोस्तों ये एक चैनल है रॉबिन बुटीक और यहाँ पे सिलाई से संबंधित बातें बताई जाती है। अब यहाँ पे ये चैनल मैंने ओपन कर लिया और इस चैनल को मैं आज मोनेटाइज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए मैनेज वीडियो का जो आपको ऑप्शन मिलता है, आपको बस इसी पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे एक अगला पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। मोनेटाइज होने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पे चेक करना पड़ता है यार हमारा जो 4000 घंटे का क्राइटेरिया है और जो 1000 सब्सक्राइबर का क्राइटेरिया है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं। तो आप अगर वाईटी स्टूडियो ऐप वगैरह में चेक करते हैं वहाँ पे हो जाता है, तो उससे मतलब नहीं है। कुल मिलाकर यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में जो मोनिटाइजेशन लिखा हुआ है इस वाले सेक्शन में ये वाला जो ऑप्शन है ना यहाँ पे अपडेट होना चाहिए। कई बार क्या होता है वाईटी स्टूडियो में आपके 4000 घंटे कंप्लीट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे अपडेट होने में 24 घंटे या 48 घंटे लग जाते हैं, तो हमको लगता है अरे हमारा मोनेटाइज नहीं हो रहा। तो यहाँ पे आप चेक करें, इस वाले सेक्शन में आपको जो भी है एग्जैक्ट जानकारी मिल जाएगी। अभी यहाँ पे देखिए 2070 सब्सक्राइबर हमारे हो चुके हैं, 1000 ही चाहिए थे और 5020 घंटे का पब्लिक वॉच आवर हो चुका है, तब के हमें चाहिए था 4000 का। यहाँ पे नीचे अप्लाई now का ऑप्शन है, यहाँ पे बस हमें अप्लाई now पे क्लिक कर देना है। जैसे हम अप्लाई now पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे, ध्यान से समझ लीजिए। चैनल मोनेटाइजेशन आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं, पहला जो स्टेप है ये है रिव्यू पार्टनर प्रोग्राम टर्म्स, उसके अलावा स्टार्ट का ऑप्शन है यहाँ पे। इसके बाद साइन अप करेंगे हम गूगल एडसेंस के लिए और गेट रिव्यूड। तो यहाँ पे हमको पहले क्या करना है, सबसे पहले पहला जो ऑप्शन है ना यहाँ पे ये स्टार्ट का जो ऑप्शन है बस इस पर ही क्लिक कर देना है। स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, बहुत सारे आपको यहाँ पे बहुत सारी बातें लिखी गई है, आप पढ़ सकते हैं पूरे एग्रीमेंट वेग्रीमेंट काफ़ी सारे कंडीशंस वगैरह दिखी है, आप चाहें पढ़े, काफ़ी लंबा है ये, लेकिन अगर आप पढ़ना नहीं चाहते हैं या चाहते हैं जो भी है, आपको यहाँ पे जो बॉक्स दिख रहा है ना यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करने हैं और इस पर आपको टिक कर देना है, दोनों पे यहाँ टिक होना चाहिए। इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे एक्सेप्ट कर लीजिए। करने के बाद यहाँ पे ये पेज थोड़ा रिलोड होगा ताकि जो हमारा स्टेप वन है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम जाएंगे स्टेप टू में। तो चलिए एक बार इसको थोड़ा कंप्लीट होने देते हैं, फिर आपको हम स्टेप टू समझाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टेप जो वन है ना वो हमारा डन हो चुका है, यहाँ पे डन का ऑप्शन आ गया है। अब जो लोग फंस जाते हैं ना वो फंसते हैं स्टेप टू में, तो इसको थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। यहाँ पे भी स्टार्ट का ऑप्शन है, मैं स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, अब यहाँ पे ध्यान से समझने वाली बात है, यहाँ पे एक चीज पूछ रहा है, do you have an existing AdSense account, यानी कुल मिला के हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखाएगा। अगर आपके पास पहले से कोई एडसेंस बना हुआ है तो आप यहाँ पे जो ऊपर वाला है ना yes I have an existing account, इस पर क्लिक करें, और अगर आपके पास नहीं है तो नो I don't have वाले पे क्लिक कर दें, ठीक है।
तो अगर आपको नया एडसेंस बनाना है जब तो आपको सेकंड वाले पे क्लिक करना है कि भाई पहली बार ही आप एडसेंस बना रहे हो, और अगर आपके पास पहले से ही कोई एडसेंस है तो हमारे केस में क्या है, पहले से हमारे पास एडसेंस है, दूसरा चैनल चल रहा है उस एडसेंस से, उसको हम यहाँ पे लिंक करेंगे। तो ऊपर वाला जो है ना यस वाला, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ये कंटिन्यू का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है बस। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये इस तरह से ऑप्शन यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे जैसे ऑप्शन आ गया है, बहुत सारी आईडीज आपको दिखाई दे रही होगी, तो हमें जो हमारा जो एडसेंस है उस वाली आईडी को यहाँ पे ओपन करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे ओपन करके फिर आपसे बात करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारी एडसेंस अकाउंट है उसकी डिटेल्स आ गई है, मैंने ब्लर की हुई है यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पज से। बस यहाँ पे आप देख लीजिए, इस तरह से हम यहाँ पे इसको लॉग इन करेंगे और ये अपने आप ले लेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आता है एक्सेप्ट एसोसिएशन, बस हमको इस पर ही क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ, आप देखिए यहाँ पे हमारा जो ये रिडायरेक्ट हो रहा है, और रिडायरेक्ट होने के बाद यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए, अगर जल्दी से आपको रिडायरेक्ट करना है तो ऐसा रिडायरेक्ट कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए हमारा जो ये ऑप्शन है सेकंड वाला, ये भी यहाँ पे डन हो जाएगा। अभी थोड़ा हम वेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यहाँ पे सेकंड स्टेप भी डन हो गया है। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, अगर आप न्यू एडसेंस बनाएंगे तो डन होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप इसको छोड़ दीजिएगा, आपको दो तीन घंटे, चार घंटे, बारह घंटे तक लग सकते हैं। लेकिन हमारे पास पहले से एडसेंस ऑलरेडी था तो हमारा फटाक से डन हो गया। अब यहाँ पे स्टेप थ्री है, ये है इन प्रोग्रेस, यानी हमारा चैनल रिव्यू में चला गया है। तो रिव्यू में जब जाता है तो आजकल तो दो तीन दिन में ही मोनेटाइज हो जाता है और हमारे पास मेल आ जाती है। मोनेटाइज होने के बाद आप अपने ऐड रन कर सकते हैं। तो कुल मिला के हमने अपने चैनल को मोनेटाइज के लिए रिव्यू में भेज दिया है।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये ट्यूटोरियल काफी अच्छे से समझ आ गया होगा और आप सीख गए होंगे कि यार हम चैनल को कैसे रिव्यू में भेजते हैं मोनेटाइजेशन के लिए। तो अगर आपके चैनल का क्राइटेरिया कंप्लीट है तो आप भी ऐसे अपने चैनल को मोनेटाइज में भेज सकते हैं और भैया अपने चैनल को मोनेटाइज करा सकते हैं। मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।